बेबो भाभी, प्रणाम। कैसे हो आप? अरे देवर जी आप? क्या बात है देवर जी, आज आपको हमारी याद कैसे आ गई? अरे कैसी बात करती हो भाभी, भैया से मुलाकात तो होती रहती है, काम में इतना व्यस्त था, इसलिए मैं आपसे मिलने नहीं आ पाया। ठीक है ठीक है, बैठो, मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। अरे नहीं भाभी, चाय की ज़रूरत नहीं है। अरे तुम बना ही लो चाय, कम से कम मुझे भी तो एक बार और चाय मिल जाएगी। आपको तो सारे दिन चाय चाहिए। भाभी आप बैठो यहाँ, मुझे आपसे बात करनी है। हाँ देवर जी, बताइए क्या काम है? इतना तो मैं जानती हूँ कि कोई ज़रूरी काम होगा, तभी आप यहाँ आए हैं। अरे वो भाभी, आपकी बहन से मुझे शादी करनी है, मुझे वो बहुत पसंद है। क्या बात कर रहे हैं आप, मेरी तो कोई बहन नहीं है। अरे भाभी, आपकी शादी में एक थी लड़की, सांवली सी। अच्छा हाँ, वो मेरे चाचा की लड़की है, उसका नाम संजना है। पर देवर जी देवर जी, उसके माँ बाप गरीब हैं, वो दहेज नहीं दे पाएँगे। देवर जी, मेरी बहन को भूल जाइए, ये रिश्ता नहीं हो पाएगा। वैसे भी ये जोड़ी बेजोड़ है। भाभी, मुझे दहेज नहीं चाहिए, वैसे भी मैं आर्मी में हूँ, अच्छे पोस्ट पर हूँ, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और हाँ भाभी, आपने कैसे कहा कि ये जोड़ी बेजोड़ है? अरे देवर जी, मेरी बहन सीधी सादी है, आप कड़वा करेला, बेचारी घुट के रह जाएगी, इसलिए ये रिश्ता नहीं हो सकता। अरे नहीं भाभी, ऐसा मत बोलो, मैं शादी करूँगा तो उसी से करूँगा। भैया आप समझाओ ना भाभी को। मुझमें क्या कमी है, क्या मैं इनकी बहन के काबिल नहीं हूँ? अरे बेबो, करा दो इसकी शादी, मेरा भाई अच्छा खासा कमाता है, तुम्हारी बहन खुश रहेगी हमारे घर में, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। ठीक है, अगर आप कहते हैं तो मैं अपने चाचा जी से बात करूँगी, पर याद रखना मेरी बहन मुझे बहुत प्यारी है, अगर उसे कोई तकलीफ़ हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।